Hi guys, welcome back to my channel. मैं हूं स्वीटी और आप देख रहे हो SparklingSouls. आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि हम लगातार ना किसी के बारे में क्यों सोचते हैं। अगर आपके माइंड में भी ना हर समय कोई पर्सन घूमता रहता है, आप अपने कामों को सही तरीके से डरना नहीं कर पाते हो और कभी ना कभी किसी ना किसी वक्त पर उसी एक इंसान की याद आपको आते रहती है ना, तो आज के इस वीडियो में मैं आपके साथ कुछ ऐसे पॉइंट शेयर करूंगी जिसकी मदद से ना आप ये जान सकते हो कि आखिर ये सारी चीज़ें आपके साथ हो क्यों रही हैं। जब हम किसी इंसान को याद करते हैं ना, तब हम उस इंसान से वाइब्रेशनली बहुत ज़्यादा कनेक्ट हो जाते हैं, क्योंकि जब हमारे माइंड में कोई इंसान चलता रहता है ना, तो उसके भी माइंड में हम चलते रहते हैं, क्योंकि ये एक एनर्जी है जो दो लोगों को एक दूसरे के साथ कनेक्ट करती है। अब आप खुद सोच के देखो, जब आपके माइंड में कोई भी इंसान घूमता रहता है तो आपका माइंड और आपकी बॉडी इस चीज़ को ना बहुत पावरफुली फील करती है। एग्जाम्पल के लिए मान लीजिए आपका किसी भी कामों में मन नहीं लगना, एक लेजी वाली फीलिंग आपके खुद के भीतर से आना, और इसके अलावा आपका माइंड ना किसी भी चीज़ में पूरी तरह नहीं लग पाना। अब बात करते हैं कि ये सारे इमोशंस फील करने के रीजंस क्या-क्या होते हैं। दरअसल ना जब हमारी कोई ख्वाहिश, हमारी कोई इच्छा ना अधूरी रह जाती है, एग्जाम्पल के लिए मान लीजिए कि आप किसी इंसान को कुछ बात कहना चाहते थे, अपने दिल की बात एक्सप्रेस करना चाहते थे, आप जो फील कर रहे हो वो बोलना चाहते हो, पर किसी भी कन्वर्सेशन के बीच में अगर वो सारी चीज़ें आप नहीं कह पाते हो और वो बातचीत आप दोनों के बीच में ही स्टॉप हो जाती है और आपको मौका नहीं मिल पाता है अपने तरफ की, अपने हिस्से की बात को कहने का ना, तो क्या होता है कि बाद में वो सारी बातें ना आपका माइंड ही आपको बताने लग जाता है। आप फील करते हो अपने भीतर कि मैंने क्यों उससे ये नहीं कहा, मुझे ये कहना चाहिए था, अगर मैं ये कह देता तो आज शायद सिचुएशन कुछ और रहती। ये सारी बातें फील कर करके हम उस इंसान को बहुत ज़्यादा याद करते हैं। बार बार मेंटली हम उसे याद करके वो सारे अफर्मेशंस, वो सारी बातों को ना रिपीट करते हैं, और जिस कारण क्या होता है ना कि हमारे माइंड में कोई पर्सन बार बार ना घूमता रहता है, हम लगातार एक ही इंसान के बारे में सोचते रहते हैं। और अब बात करते हैं दूसरे रीज़न की। जब कोई इंसान हमें बहुत ज़्यादा याद करता है ना, तब हमें भी उसकी याद आने लग जाती है, क्योंकि जब कोई इंसान आपको डीपली बहुत ज़्यादा दिल से मिस करता है तो जाहिर सी बात है कि आपका और उसका कोई ना कोई एक स्ट्रॉन्ग कनेक्शन बना रहता है, जिस कारण वो इमोशनली इतने ज़्यादा पावरफुली आपको फील करता है, आपको याद करता है, और जिस कारण ना उस पहले वाले पर्सन की तरह वो दूसरे वाले पर्सन को भी उसकी याद आने लग जाती है। और तीसरा रीज़न, जब आपको कभी ना ऐसे किसी इमोशन के साथ डील करना पड़ता है जो आपके लिए ना बहुत ज़्यादा सरप्राइजिंग हो। ये सारे इमोशंस आपके लिए अच्छे भी हो सकते हैं और कई बार ये आपके लिए बुरे भी हो सकते हैं। अब बात करते हैं सबसे पहले अच्छे इमोशंस की। जैसे आपको ना कभी किसी ने पहली बार गिफ्ट्स देकर सरप्राइज किया हो इससे पहले आपको लाइफ में कभी किसी ने ना कोई गिफ्ट ना दिया। ये सारे इमोशंस जब हम अपने भीतर फील करते हैं ना, इन सारी चीज़ों से हमारा कनेक्शन बनता है, तब हम उस इंसान को भी याद करने लग जाते हैं जो हमें ना इन सारे इमोशंस को फील कराने में मदद करता है। ये सारे अच्छे इमोशंस की तरह कई बार लाइफ में हमें कुछ ऐसे इमोशंस के साथ भी डील करना पड़ता है जहाँ पे ना कुछ लोगों को ब्रेकअप और चीटिंग जैसे चीज़ों के साथ डील करना पड़ता है। और इस केस में भी ना पहले वाले पर्सन की तरह हम उस इंसान को भी याद करने लग जाते हैं और उसके बारे में सोचने लग जाते हैं जिसने हमें ये सारे इमोशंस ना फील कराए होते हैं। ये थे कुछ रीजंस जिसकी वजह से ना हम जान सकते हैं कि हम लगातार किसी पर्सन के बारे में क्यों सोच रहे हैं। इन सारे पॉइंट्स के अलावा कई सारे और रीजंस हो सकते हैं जो हम अपने भीतर फील करते हैं, जिस कारण ना हमें किसी पर्सन की याद आती है और हम लगातार किसी इंसान के बारे में सोचने लग जाते हैं। सो गाइस, अब हम मिलते हैं नेक्स्ट वाले वीडियो में। तब तक आप अपना ध्यान रखिए और खुश रहिए। Bye bye.